Hello viewers, welcome to my channel ANGEL GABRIEL TAROTS. In this video made for Cancer. कर्क राशि के लिए आप लोग क्या message है कि इस वक्त आपको अपने हृदय को, अपने मन को, दिमाग को बहुत ही शुद्ध रखना ज़रूरी है। शुद्धता रखिए अपने आसपास, अपने ऑरा को प्योर रखिए। आपका जो देखिए हर एक व्यक्ति का एक सेवन लेयर्स का ऑरा होता है, उसको प्योर रखने की कोशिश करिए, मेडिटेशंस करिए, ओम की आवाज़ को सुनिए, या तिब्बतियन सिंगिंग बाउल होता है उसकी आवाज़ को सुनिए, और वाइट कलर या cream white, off white colour, ये लकी होंगे आप, आप लोगों के लिए कलर्स, इनका यूज़ ज़्यादा करिए। और आसपास के जो चीज़ें हैं आपके, जैसे फर्नीचर्स हो गया, सोफ़ा हो गया या फ्रिज हो गया, तो इन सब चीज़ों की सफाई रखिए। ख़ासतौर से आपके घर के जो कोने हैं उनको साफ़ सुथरा रखिए। वो नेगेटिव energy वहीं पे एग्जिस्ट करती है। थोड़ा सा फर्नीचर को हिला दीजिए, उससे क्या होता है, नेगेटिव energy बाहर निकल जाती है हिलने से। जो एयर वहाँ पे स्टक हो गई है वही नेगेटिव energy होती है। तो ये आपको करना ज़रूरी है कि अपने आप को प्यूरिफाई रखिए। किसी भी तरह की ख़राब बात मत सुनिए, ना देखिए और ना ही बोलिए। इसी से आपकी ज़िंदगी में प्योरिटी अगर बनी, शुद्धता बनी रहेगी तो आप ज़िंदगी में आप देखिएगा कि आपको बहुत सारे क्रिएटिव आइडियाज़ आएंगे। इस month में दिख भी रहा है कि बहुत सारे दिमाग में क्रिएटिव आइडियाज़ आएंगे, और क्रिएटिव आइडियाज़ तो तभी आएंगे ना जब दिल और दिमाग शांत होगा, साफ होगा और आप अच्छी चीज़ों की तरफ अट्रैक्ट होंगे। तो क्रिएटिव आइडियाज़, कुछ नया करने का मन करेगा, कुछ अलग औरों से कुछ अलग करने का मन बहुत करेगा। तो ये करिए और पहचानिए कि आपके अंदर क्या टैलेंट है। आपको इस वक्त यूनिवर्स एक मौका दे रही है कि आप अपनी राह खुद बनाएं, और अपनी राह जब खुद बनाएंगे तो ज़्यादा सक्सेस मिलेगी। सोचिए, उसे प्लानिंग करिए, स्ट्रेटजीज बनाइए। आपको ज़रूरी है इस वक्त कि आप अपना डायरेक्शन चूज़ करिए, कौन सी फील्ड या डायरेक्शन आपको अच्छा लगता है। अपना ज़िंदगी का जो रास्ता है वो आप खुद चूज़ करिए। इस वक्त यूनिवर्स आपको मौका दे रही है, कभी कभार आता है ऐसा मौका, तो ये चांस को खोइएगा नहीं। और यहाँ पे एंजल्स message कर रहे हैं कि जैसे तूफान होता है, फॉर एग्जांपल तूफान में क्या होता है, एक व्यक्ति अकेला जा रहा है और लड़ रहा है, आगे बढ़ रहा है, बस वैसे ही आपका April का month में आपकी ये आप यहाँ पे दिख रहा है कि इस तरह की हैबिट रहेगी। मतलब कोई भी रुकावट आ जाए, कुछ भी हो जाए, आपकी आदत है आगे बढ़ते रहो, स्ट्रगल करते रहो, और जितने भी ऑब्स्टिकल्स हैं वो खुद ही हट जाएंगे। आप खुद ही देखिएगा, आप उनसे बाहर निकल आएंगे जो रुकावटें हैं। बस निरंतर आगे बढ़ते रहिए, स्ट्रगल करते रहिए, संघर्ष करिए। एंजल्स message कर रहे हैं कि इस वक्त आपके अंदर ताकत बहुत है, स्ट्रेंथ अच्छी है आपकी इस वक्त, उसको सही जगह पे यूज़ करिए, राइट। और आपको इस वक्त अगर आप ऐसा करते हैं, एंजल्स message कर रहे हैं कि एक डोर ऑफ सक्सेस ओपन होगा, जिससे कि आपकी ज़िंदगी नए तरीके से शुरू होने वाली है। मतलब आपका एक door of success, की ऑफ सक्सेस जिसको हम कह सकते हैं, जहाँ पे आपको प्रोग्रेस करने का मौका मिलेगा, प्रकृति दे रही है, प्रोग्रेस करिए, ग्रोथ है इस वक्त आपका इस month में। जैसे होता है ना किस, तो जैसे किस्मत के दरवाजे खुल जाना, तो उस तरह की चीज़ यहाँ पे दिख रही है कि किस्मत के दरवाजे खुलेंगे। और अपने आप को किसी भी तरह की मुसीबत में मत फंसाइएगा। जहाँ आपकी ज़रूरत नहीं है, जहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा गॉसिप कर रहे हैं, वहाँ मत जाइए। ऐसी जगह है जहाँ आपको पसंद नहीं है, आपको नेगेटिव वाइब फील होती है, वहाँ पे मत इन्वॉल्व करिए अपने आप को। जो अच्छा लगता है आपको इस वक्त करना, अपने आप को उसमें इन्वॉल्व करिए। एक काम कर सकते हैं आप कि आप हाँ बस अलर्ट रहिए कि हाँ मेरे आसपास ये चल रहा है, ऊपर ऊपर से देख लेना कि हाँ ये बस ठीक है, ये हो गया ना मेरे आसपास, बस ठीक है, उसके बाद अपना आगे बढ़ गए। तो ये है कि आपको बस एक मालूम होना चाहिए कि आसपास हो क्या रहा है, लेकिन अपने आप को उसमें इन्वॉल्व मत करिए। किसी भी जगह पे भी प्रॉब्लम्स में फंसने की पॉसिबिलिटी दिख रही है, इसलिए प्रॉब्लम में ना फंसें, इसलिए एंजल्स message कर रहे हैं कि अपने आप को दूर रखिए इस तरह की चीज़ों से। और इस वक्त आपके अंदर प्रेम का संचार दिख रहा है, मतलब जैसे होता है ना कि व्यक्ति के अंदर प्रेम उमड़ता है किसी के लिए या किसी काम के लिए, तो आपका ये जो love फ्लो है अंदर का जो है, ये अट्रैक्ट करेगा अगले जाने को। तो ये आपके जो love मेट, सोलमेट कोई भी हैं या फ्रेंड्स हो सकता है आपकी तरफ अट्रैक्ट हो कि इसके अंदर बहुत प्यार है, या प्यार से बात करता या करती है, इस तरह की चीज़ होगी और अंदर से प्रेम की भावना जागृत होगी आपके अंदर। और एंजल्स message कर रहे हैं कि इस वक्त ज़रूरी है कि आपको आ, अपने आसपास अगर कुछ भी ख़राब वस्तु दिख रही है, अगेन वही message कर रहे हैं एंजल्स कि उसको क्लियर करिए। अपने आसपास के जो गंदी और ख़राब चीज़ें हैं आपके ऑरा में आके ना बैठ जाएं, क्योंकि कई बार क्लाउड्स बैठ जाते हैं। तो गंदे लोग जो ख़राब बातें करते हैं, जो डीमोटिवेट करते हैं, प्लीज़ उनसे थोड़ा दूर रहिए। और अच्छी बातें जो करते हो, जो आपको मोटिवेट करते हो, कुछ ऐसे वीडियोस भी होते हैं जिनको आप देखने से मोटिवेट होते हैं, वो ज़्यादा देखिए इस वक्त, वो आपके ऑरा में भी क्लियर करेंगे। और तिब्बतन बाउल जो है, मैंने बताया तिब्बतन बाउल की जो आवाज़ होती है इसमें ओम की आवाज़ निकलती है। मेडिटेशन करेंगे तो उससे भी ऑरा क्लियर होता है। और घर की सफाई मैंने पहले ही बोला, कॉर्नर्स को बिल्कुल साफ रखिए, उससे भी जो है नेगेटिव एनर्जीज जो है वो टेंशन होता है घर में या झगड़े हो रहे हैं, तो ये उपाय ज़रूर करके देख लीजिएगा कि जो सेंधा नमक होता है वो घर के कोनों में छिड़क लीजिए, सेंधा नमक का पानी बना करके घर के कोनों में छिड़क दीजिए और थोड़ा सा फर्नीचर हिला दीजिए घर का, थोड़ा सा हल्का सा। और नहाने के पानी में भी दो तीन चुटकी, बस ज़्यादा नहीं, सेंधा नमक आप दो तीन चुटकी नहाने के पानी में डाल के रोज़ नहाइए, इससे healing भी होती है। बहुत सारी चीज़ें इससे सुधर जाती हैं life में। किस्मत के नए दरवाजे खुलेंगे। इससे जब आप, एक होता है ना कि जब आप आसपास का सारा कन्फ्यूजन हटा देंगे, जो भी माइंड में कन्फ्यूजन है, नेगेटिविटी है, वो जब हटा देंगे आप अपने आस आसपास से, ज़िंदगी को नए तरीके से जीने का तरीका आएगा आपको। देख पाएंगे आप खुली अपनी आंखों से कि हाँ ये असलियत है, इसके अकॉर्डिंग हमें चलना है। तो एक नया दरवाज़ा खुल रहा है आपके लिए इस month में, जो कि बहुत ही अच्छा message है। और चार्म्स के थ्रू यहाँ पे message आ रहा था कि कोई छोटी सी एक एंजल है जो आपके आसपास है, ये तितली के फॉर्म में आपके आसपास गार्डन में या कहीं बैठ रही है, कोई तितली बैठ रही है बार बार आकर के, या फेदर आपको गिरा हुआ दिख गया है दरवाजे पे या राह चलते कहीं पे भी या बालकनी में, तो उस फेदर को अपने पास रख लीजिएगा। वो कहीं ना कहीं एंजल्स का message होता है कि वो आपके आसपास है और हैप्पी मोमेंट्स आने वाले हैं, या आपकी कोई प्रॉब्लम है तो वो हो सकता है सॉल्व करने में किसी भी तरीके से वो मदद कर सकते हैं। और बटरफ्लाई आपको ड्राइंग में, पेंटिंग्स में अगर दिख रही हैं कहीं से भी अनजाने से, तो भी मान के चलिए कि आपको एंजल से सपोर्ट है। और यहाँ पे आ, यहाँ पे आप अपने काम के लिए भी जाने जाएंगे, मतलब लोग आपको जानेंगे आपके काम की वजह से, आपको फेम मिलेगा। और आपको बच्चों के साथ खेलना या पेट्स या टॉयज़ जो होते हैं वो बहुत पसंद है, तो अपना डिप्रेशन <laughs> दूर करने के लिए बच्चों के साथ खेलिए। और जो टॉयज़ होते हैं वो अपने लिए ले आ सकते हैं, ये आपको अच्छा लगता है गार्डन में जाना और खेलना कूदना, ये सब प्लेस आपको अच्छा लगता है। लेकिन कभी कभी क्या होता है, बिजी life हो जाती है, लेकिन आप कुछ नहीं तो हफ्ते में एक ही दिन चले जाइए, लेकिन जाइएगा ज़रूर गार्डन में या पार्क में या घर पे भी पे ही अपने आपके जो छोटे भाई बहन हैं कोई भी टॉयज़ ला के दीजिए उनको, और किसी छोटी लड़की को ख़ासतौर से, तो बहुत अच्छा ब्लेसिंग्स लगती हैं बच्चों की भी। तो आप ये ऐसा करिए। और किसी से आपका पेनफुल सेपरेशन दिखा रहा है, ऐसे दो मोमेंट्स आएंगे जहाँ पे आपका किसी से अलगाव दिखा रहा है और एक नई शुरुआत दिखा रहा है, उसके बाद एक न्यू बिगनिंग है और ये बहुत मेजर चेंज है, बहुत बड़ा बदलाव है ये आपकी ज़िंदगी में। ये कोई जगह हो सकती है या कोई पर्सन हो सकता है या कोई सिचुएशन हो सकती है ऐसी कि जिससे आप बिल्कुल अलग हो जाएंगे। और ऐसा दो बार हो रहा है, एक छोटा कोई इंसिडेंट है और कोई बड़ा कोई इंसिडेंट है, तो ये चीज़ होगी, तो उसके लिए रेडी रहिए। कई बार ऐसा होता है कि हमारा दिमाग उसके लिए तैयार नहीं होता और हम शॉक्ड हो जाते हैं और डिप्रेशन में चले जाते हैं। तो ज़रूरी है कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो बिल्कुल माइंड सेट करके चलिए। आपको एंजल्स message कर रहे हैं कि उसमें दुखी होने की ज़रूरत नहीं है, आगे जो आने वाली ज़िंदगी है उसमें बहुत सारी खुशियां हैं, लेकिन थोड़ा सा आपको मूव ऑन करना होगा। मूव ऑन मतलब कि आपको बदलाव जो हो रहा है उसको एक्सेप्ट करना होगा, क्योंकि ये तो होना ही होना है। तो I think the message is very clear and you will follow it for this April month. Thank you so much, thank you so much.